Welcome to our channel Gyapanacademy. इस बार आपको मैट्रिक के एग्जाम में अपने एरिया में टॉप ऑफ द बेस्ट नहीं, बिहार टॉपर बनना है तो जबरदस्त तरीका से एक एक क्वेश्चन को सही करके दिखाओ ताकि पता चले कि आपका प्रिपरेशन अभी भी कैसा है। यहां आपके ऑब्जेक्टिव का सीरीज शुरू हो चुका है, यानी ऑब्जेक्टिव में कितना पकड़ है आपको। आप सोशल साइंस के पूरे ऑब्जेक्टिव को गौर से देखते चलिए। अगर ऑब्जेक्टिव में डाउट आ रहा है तो प्लेलिस्ट खोल करके देखिए, उसमें पूरा का पूरा कहानी आपको बताया गया है। फिर जबरदस्त तरीका से आप हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहां ऑब्जेक्टिव 70 क्वेश्चन है। अगर आप अपना पढ़ाई बहुत जबरदस्त तरीका से किए हैं तो यहां 70 में 60 को सही करके दिखाइए, फिर समझेंगे कि आपका तो पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त तरीके से हुआ है। हम लोगों को इस बार बिहार टॉपर बनना है, ठीक है, इसीलिए मेहनत साथ में मिलकर करना है। तो फिर बिना देर किए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
यहाँ पहला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, समाजवादी भावना का उदय किस क्रांति के फलस्वरूप हुआ? कौन सी क्रांति हुई जिसके वजह से इंसान के अंदर समाजवादी भावना आ गया? पहला ऑप्शन है औद्योगिक क्रांति, दूसरा ऑप्शन है फ्रांस की क्रांति, तीसरा यूनान, और इनमें से कोई नहीं। तो जब बाबू स्टार्टिंग में औद्योगिक क्रांति हुआ था, औद्योगिक क्रांति का मतलब मशीनी युग, जब मशीनी युग आया था उस समय औद्योगिक क्रांति होता, उसी समय इंसान के अंदर समाजवादी भावना आ गया था, ठीक है, यानी आपका फर्स्ट ए नंबर उत्तर सही हो जाएगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका दो नंबर, यहाँ देखते चलिएगा, आर्थिक दृष्टि से समाज का विभाजन कितने वर्गों में हुआ? तो आर्थिक दृष्टि से समाज का विभाजन दो भागों में हुआ, यानी दो वर्गों में हुआ, ठीक। जब पैसा रुपये के हिसाब से देखा जाए तो दो तरह से समाज बटा है ना, कैसे? मान लीजिए कि एक होता है गरीब और एक होता है अमीर, तो आर्थिक दृष्टि से दो प्रकार का, गरीब में आ जाएगा मजदूर वर्ग और एक आ जाएगा पूंजीपति वर्ग, तो इस हिसाब से यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो भागों में बांटा गया है। अगला देखिए तीन नंबर क्वेश्चन है, ऐतिहासिक दृष्टि से आधुनिक समाजवाद का विभाजन कितने चरणों में किया गया? तो ये भी दो चरण में किया गया। अगर इतिहास की दृष्टि से हम लोग देखें, ठीक है, तो आधुनिक जो ये समाजवाद है उसको दो तरह से बांटा गया। एक वो कार्ल मार्क्स के पहले कुछ लोग थे और एक कार्ल मार्क्स के बाद जो लोग थे। कार्ल मार्क्स के पहले वाले को क्या बोला गया, यूटोपियन, और ये मार्क्सवादी हो गए, तो ये भी दो भागों में बटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चार नंबर क्वेश्चन है, यहाँ देखिएगा, चार नंबर क्वेश्चन है कि अधिकतर यूटोपियन विचारक की दृष्टि कैसी थी? ऑप्शन है उग्र थी, आदर्शवादी थी, दोनों थी, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिए यूटोपियन जो समाजवादी बाबू थे ना, ठीक है, वो समझिए तो आदर्श के रूपों पर चलते, लड़ाई झगड़ा माने उग्र रूप नहीं लेना चाहते थे, वो आदर्शवादी थे। एक और आपको ट्रिक बता दें, जितने भी यूटोपियन विचारक थे उसमें सबसे ज़्यादा फ्रांस के यूटोपियन विचारक थे। कहाँ के? फ्रांस के। सिर्फ रॉबर्ट ओमन को छोड़ करके, ठीक है, किसके? रॉबर्ट ओमन को छोड़ करके और सभी यूटोपियन विचारक फ्रांस के थे, ये आप याद कर लीजिएगा, ये जितना भी। और वैसे भी अगर ये आप वीडियो देख रहे हैं बाबू तो एक चीज़ याद रखिए, इससे पहले जो वीडियो अपलोड किया गया है यानी कि हिस्ट्री का टू लेसन, जो कि बहुत ही मज़ेदार तरीका से आसान भाषा में फिगर के साथ आपको कहानी बताया गया, अगर वीडियो एक बार देख लेते हैं तो आपको एक परसेंट डाउट नहीं रहेगा। और ऑब्जेक्टिव जितना भी है लगभग सिक्सटी सिक्स तक, सिक्सटी फाइव तक है इसमें ऑब्जेक्टिव, टोटल आप सही मारेंगे। एक बार उस वीडियो को जरूर देखिए। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, क्रांति के बदले शांतिपूर्ण परिवर्तन, वर्ग संघर्ष के बदले वर्ग समन्वय। क्रांति के बदले शांतिपूर्ण परिवर्तन, वर्ग संघर्ष के बदले वर्ग समन्वय किसकी सोच थी? तो ये बाबू यूटोपियन की सोच थी कि क्रांति जब हो रहा है तो हम लोग काहे जबरदस्ती क्रांति करें, क्या वर्ग संघर्ष के बदले अगर हम लोग वर्ग संघर्ष करें, नहीं अगर हम किसी से लड़ाई कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, उससे अच्छा समन्वय माने समझौता कर ले बैठ करके, तो ये यूटोपियन चाहते थे। यूटोपियन कभी भी लड़ाई नहीं करना चाहते थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, छः नंबर, छः नंबर क्वेश्चन है, छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि समाज को निर्धन वर्ग के भौतिक एवं नैतिक उत्थान के, उत्थान के लिए कार्य करना चाहिए। समझिएगा, यहाँ पे चार आदमी है, इनमें से कोई बहुत ही अच्छा व्यक्ति बोला है कि पता है समाज को कैसे करना चाहिए, निर्धन यानी जो गरीब है उसके लिए हम लोग को काम करना चाहिए, ठीक है, उसके उत्थान के लिए, उसके गरीबी को दूर करने के लिए काम करना चाहिए। ये इनमें से किसने कहा है? चारों, तो सेंट साइमन आपका आंसर है। सेंट साइमन बोला है कि देखिए हम लोग एक दूसरे गरीब चाहता है अमीर को, अमीर का कम काम करे, अमीर चाहता है कि गरीबों का शोषण करे, ठीक है, तो ये दोनों में कोई नहीं होना चाहिए, एक दूसरे को कोऑपरेट करके चलना चाहिए, गरीबों की मदद करनी चाहिए, ये सेंट साइमन बोला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है सेंट साइमन कहाँ का निवासी था? तो आपको बताया था ना फ्रांस का निवासी था। सबसे ज्यादा यूटोपियन विचारक फ्रांस के होंगे, यहाँ का नहीं था, ये तीनों गलत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया है कि चार्ल्स फॉरियर कहाँ का निवासी था? ये भी फ्रांस का निवासी था। यहाँ देखिए, श्रमिकों को छोटे नगरों और कस्बों में काम करना चाहिए, यह कथन किसका है? तो सेंट साइमन नहीं बोले हैं, चार्ल्स फॉरियर बोले हैं। कौन बोला है? चार्ल्स फॉरियर बोले <clears throat> Charles Fourier बोले हैं बाबू कि श्रमिकों को ना जाके पूंजीपतियों के घर काम नहीं करना चाहिए, छोटे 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 कस्बों में काम जब करेगा, ठीक है, तो ही सही है। तो ये चार्ल्स फॉरियर बोले हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है समाजवादियों का मूल नारा क्या है? तो समाजवादियों का पता है, सभी समाज के लोग जो भी थे समाजवादी थे, उनका मूल नारा था प्रत्येक को उनकी क्षमता के अनुसार काम किए, जितना कैपेसिटी है ना उतने काम करो, आवश्यकता से ज़्यादा नहीं काम करो, और जितना काम करेगा तो कार्य के अनुसार उनको पैसा मिलेगा, कार्य के अनुसार क्या मिलेगा? पैसा। ये समाजवादियों का नारा था, ठीक है। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, साम्यवादी शासक का पहला प्रयोग कहाँ हुआ? पहला है रूस, दूसरा है जापान, तीसरा है आपका चीन और चौथा है आपका क्यूबा। तो ये सब गलत है, रूस में सबसे पहले समाजवादी शब्द का प्रयोग किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन, यहाँ कौन होगा, कौन यूटोपियन समाजवादी नहीं है? तो लुई बल्ला है ही, सेंट साइमन है, कार्ल मार्क्स नहीं है। यूटोपियन किसे कहते हैं? कार्ल मार्क्स के जो पहले आए थे ना उन्हें कहते हैं। तो कार्ल मार्क्स तो बाद में आए ना, इनके द्वारा जब ये आए, जब इनकी एंट्री हुआ, बहुत ही ज़बरदस्त हीरो हैं, ठीक है। तो ये जब आए तो उसके बाद से अलग ही जमाना चलने लगा, तो यानी कि यही <clears throat> Karl Marx आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता कौन है? फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता आखिरकार किसे माना जाता है? तो पहला ऑप्शन है फॉरियर, दूसरा ऑप्शन है रॉबर्ट ओमन, तीसरा ऑप्शन है आपका कार्ल मार्क्स और चौथा ऑप्शन है सेंट साइमन। तो आपका इस चारों में से आंसर हो जाएगा सेंट साइमन। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, विश्व में साम्यवादी शासक की स्थापना सर्वप्रथम यानी कि देश में किस देश में हुई? तो सबसे पहले सर्वप्रथम रूस में हुआ था साम्यवादी शासन की स्थापना, ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, किस फ्रांसीसी यूटोपियन ने राजनीतिक में हिस्सा लिया? सब बहुत सारे फ्रांस के यूटोपियन थे। एक और चीज आप याद रखिएगा, यूटोपियन को स्वप्नदर्शी भी बोला जाता है। स्वप्नदर्शी किसे कहा जाता है? तो जितने भी यूटोपियन थे सिर्फ ये विचार करते थे, सपना देखते थे, इसीलिए स्वप्नदर्शी इनको कहा जाता है। तो कौन से प्रथम स्वप्नदर्शी यानी यूटोपियन है जो राजनीतिक में हिस्सा लिया? तो ये हो जाएगा लुई बल्ला। ये सबसे पहले राजनीतिक में एंट्री मारा था, ठीक है। या थर्ड नंबर आंसर आपका सी नंबर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे किस यूटोपियन का मानना था कि आर्थिक सुधार के लिए राजनीतिक सुधार आवश्यक है? तो राजनीतिक में घुसा कौन था, एंट्री मारा था कौन? लुई बल्ला। तो लुई बल्ला बोल रहा था कि अगर आपको पैसा रुपया की स्थिति को सुधारना है ना, रोजगार से अगर मुक्ति पाना है, ठीक है, तो पहले राजनीतिक में एंट्री मारिए, राजनीतिक सही रहेगा तो आर्थिक सुधार अपने से हो जाएगा, ये लुई बल्ला बोला है। अगला क्वेश्चन है, रूस का पहला साम्यवादी कौन था? तो याद रखिएगा पहला था प्लेखनोवा। अगला क्वेश्चन है, रूट के रूस के सम्राट को क्या कहते हैं? तो रूस के सम्राट को जार कहा जाता है, ठीक है, वो बोतल वाला जो जार होता है ना, उसी को एक तरह से समझ लीजिए जार कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश उद्योगपति ने कहा संतुष्ट श्रमिक ही वास्तविक श्रमिक है? बहुत ही मजेदार व्यक्ति थे वो, जिन्होंने कहा कि अगर मजदूर संतुष्ट है, खुश है, तो समझिएगा वही सच्चा मजदूर है, अच्छा से मजदूरी करेगा। तो रॉबर्ट ओमन, ये भी एक प्रकार के क्या थे, स्वप्नदर्शी यानी यूटोपियन ही थे, लेकिन ये अलग क्वालिटी के थे, ये फ्रांस के नहीं थे, ये ब्रिटेन के बहुत ही मतलब पैसे वाले व्यक्ति थे, जिन्होंने अपने पैसा खर्च करके और मजदूरों को सभी सुविधाएं दे दिया। और सभी सुविधाएं देने के बाद सिर्फ लोगों को लगा कि ये तो गरीब हो गया बेचारा, इतना सुविधा दे दिया, लेकिन वो गरीब नहीं हुआ। सभी मजदूर मन लगा के काम किए क्योंकि सभी सुविधा उन लोगों के पास अवेलेबल था। तो बोले संतुष्ट श्रमिक है तो वही रियल श्रमिक है, ये रॉबर्ट ओमन बोले हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन यूटोपियन चिंतन चिंतन ब्रिटिश उद्योगपति हैं। तो यहाँ पे आपको कौन सा आंसर हो जाएगा? रॉबर्ट ओवन, जो ब्रिटिश के उद्योगपति थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ? तो कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। ठीक है, ये तो आपको याद होना चाहिए। कार्ल मार्क्स का जन्म किस वर्ष हुआ? तो अठारह अठारह याद रखिएगा। अठारह अठारह ट्रिक याद है कि अठारह इधर भी अठारह इधर भी, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स ने विधि की शिक्षा कहाँ ग्रहण की? तो बोन विश्वविद्यालय में कार्ल मार्क्स ने विधि की शिक्षा ग्रहण की और बर्लिन विश्वविद्यालय बाद में गए 1836 में, यानी उनका जन्म हुआ था 1818 में, और जब वो 18 साल के हो गए तो 18 साल के बाद वो 36 आ जाएगा, तो 36 में बर्लिन गए, लेकिन उससे पहले विधि की शिक्षा बोन विश्वविद्यालय में ग्रहण की, यानी कि आपको बोन पूछा है, ये वाला ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स ने अपनी शादी कब और किससे की? वाह, यही बहुत ही इंटरेस्ट व्यक्ति, इंटरेस्टिंग व्यक्ति थे जी। ठीक है, कार्ल मार्क्स अपनी बचपन की प्रेमिका जेनी से वो अपनी शादी किए अठारह में किए थे। जब वो 25 वर्ष के लगभग हो गए तो उन्होंने अपनी बचपन के मित्र जेनी से विवाह किया। ठीक है, यहाँ जेनी है लेकिन क्या है 1824 है, तो ये गलत हो जाएगा, अठारह में। ठीक है, बचपन का प्यार इनको मिल गया। अब देखिए, फ्रेडरिक एंगल्स ने कार्ल मार्क्स, फ्रेडरिक एंगल्स से कार्ल मार्क्स की मुलाकात, फ्रेडरिक एंगल्स से कार्ल मार्क्स की मुलाकात कब और कहाँ हुई? तो यहाँ देखिएगा, अठारह में शादी किए और एक साल के बाद उनके दोस्त मिले अठारह में, वो भी मिले पेरिस में। तो यहाँ ऑप्शन कौन हो जाएगा? फर्स्ट वाला हो जाएगा आपका ऑप्शन सही। अगला क्वेश्चन देखिए, साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन है? तो साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक आपके हो जाएंगे कार्ल मार्क्स। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम इंटरनेशनल, प्रथम इंटरनेशनल की बैठक कब हुई? प्रथम इंटरनेशनल संघ जो अंतर्राष्ट्रीय संघ हो जाएगा, इसकी बैठक कब हुई? आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि प्रथम इंटरनेशनल की बैठक यानी प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ की बैठक हुई कहाँ हुई थी बाबू? यहाँ पे रूस में, फ्रांस में, जर्मनी में, लंदन में। तो आपका आंसर सही हो जाएगा लंदन में। किसके द्वारा हुई थी? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा हुई थी। ये प्रथम सम्मेलन ये किए और उसके बाद से इनकी मृत्यु भी हो गई थी कुछ दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद। यहाँ देखिए, वैज्ञानिक समाजवाद के जनक, यानी आपसे पूछा जाएगा खाली समाजवाद या वैज्ञानिक समाजवाद के जनक कौन है, तो बस इतना याद रखिएगा कार्ल मार्क्स है। ठीक है, यहाँ देखिए, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? तो यहाँ पे आपको आंसर हो जाएगा 1848 में। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिएगा, द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब और कहाँ हुई? तो यहाँ फर्स्ट नंबर आंसर सही हो जाएगा 14 जुलाई अठारह।
नवासी को पेरिस में हुई थी। ठीक है, एक बात याद रखिएगा, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय संघ अठारह में आप जानते हैं किसके द्वारा? कार्ल मार्क्स के द्वारा। बाबू किसके द्वारा होता है? कार्ल मार्क्स, क्योंकि उस समय ये जीवित थे। लेकिन अगर देखें द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ तो वह अठारह सौ तिरासी में उनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, तो वो द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ नहीं बोला है, लेकिन कौन बोला है? तो जो इनसे मोटिवेट हुए थे कार्ल मार्क्स के द्वारा, उसको बोलते हैं मार्क्सवादी, वो लोग बुलाए थे और उसमें लगभग 20 देश के लोग आए थे। और टोटल उसमें जनसंख्या थी 400। कितनी जनसंख्या थी? 400 लोग आए थे इस मीटिंग में। और इसके इसमें क्या हुआ है, इस अंतर्राष्ट्रीय संघ को सफल बनाया गया। तो याद रखिएगा 14 जुलाई अठारह सौ नवासी को, यानी मृत्यु के ठीक कितने साल बाद? छह साल बाद ये लोग आए थे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस सम्मेलन में यह निर्णय लिया गया कि एक मई को मजदूर दिवस मनाया जाएगा? तो वही है द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय संघ। ठीक है, यानी कि कार्ल मार्क्स से विचार, कार्ल मार्क्स के विचारों से प्रभावित लोगों ने बोला कि एक मई को ही मजदूर दिवस मनाया जाएगा, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो आपको याद रखना है नवंबर 1917 में हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, जार्ज निकोलस द्वितीय की पत्नी जरीना किस देश की राजकुमारी थी? तो याद रखिएगा ये बहुत ही बेकार और फालतू और बाहियात, समझ रहे ना, बेकार औरत थी। ठीक है, ऑस्ट्रिया की महारानी थी, ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी। ठीक है, ये देखिए बेचारा जार्ज निकोलस द्वितीय यहाँ का क्या फ्रांस सॉरी रूस का शासक था, उसकी पत्नी जरीना थी, लेकिन इसका सेटिंग किसी और के साथ चल रहा था। सेटिंग समझते हैं ना, ये किसी और की गर्लफ्रेंड थी, और गर्लफ्रेंड किसी और की मतलब क्या, जो धर्म गुरु वहाँ के थे, गुरु जी थे, पादरी लोग, ठीक है, राजपूतीन की इनके साथ अफेयर चल रहा था जरीना का। ठीक है, ये धर्म गुरु था राजपूतीन। आगे क्वेश्चन, 1917 की पहली रूसी क्रांति को होगा यहाँ पे, को किस नाम से जाना जाता था? तो याद रखिएगा पहली रूसी क्रांति जो थी अक्टूबर की क्रांति के नाम से भी जाना जाता था इसको। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, 1917 की रूस की क्रांति के समय किस जार का शासक था? तो आपको तो पता है कि जार निकोलस द्वितीय का शासन था, यानी द्वितीय होगा, ये वाला आंसर होगा आपका, ये वाला गलत होगा, ऊपर वाला नहीं होगा, यहाँ पे डी नंबर आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, राजपुतीन कौन था? ठीक है, तो भ्रष्ट पादरी था। ठीक है, यानी कि किसका बॉयफ्रेंड था? तो आपको याद रखना है किसका था, जरीना का। अब जरीना कौन थी? तो जरीना थी जार्ज निकोलस द्वितीय की बीवी यानी पत्नी, वाइफ, बेगम। रूस के में कृषि दास, दास प्रथा का अंत कब और किसके द्वारा किया गया? तो रूस में कृषि दास प्रथा का अंत जॉर्ज निकोलस नहीं, अलेक्जेंडर द्वारा किया गया था, अलेक्जेंडर द्वितीय अठारह सौ इकसठ। फर्स्ट नंबर आंसर आपका सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अठारह में रूसीकरण की नीति का विरोध किसने किया था? ठीक है, तो आप यहाँ देखिएगा पोलो ने किया था, और पोलो ने विद्रोह किया, लेकिन क्या हुआ इसके साथ आज तक कुछ पता नहीं चला, पोलो को ही गायब कर दिया गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, खूनी रविवार की घटना कब हुई? वाह, बहुत ही मजेदार, इसको लाल रविवार या फिर ब्लडी संडे भी कहते हैं, ठीक है। तो कब हुआ था? तो 9 जनवरी 1905 को हुआ था। अगर पुराने कैलेंडर के हिसाब से देखिएगा तो 22 जनवरी को हुआ था। किस जनवरी को हुआ था? 22 जनवरी को हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, ड्यूमा का गठन कब हुआ? तो जब खूनी रविवार हुआ तो पूरी देश की जनता सरकार के खिलाफ हो गई, तो उसी समय 1905 को ही ड्यूमा का गठन हुआ। और जैसे ही थोड़ा सा क्रांति यानी कि वहाँ पे आंदोलन शांत हो गया, 1906 में ड्यूमा को भंग कर दिया गया, ठीक है। अब देखिए, तो यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, रशियन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी? ये आप क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लेखनोवा द्वारा ये किया गया था, अट्ठारह सौ अंठानवे में ये किया गया था। फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पेट्रोग्राद जिसको क्या बोलते हैं, लेनिनग्राड भी बोलते हैं, ठीक है, कि सड़कों पर किसान द्वारा जुलूस कब निकाला गया था, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आप याद रखिएगा 7 मार्च 1917 को आपको क्या होता है, जुलूस लोगों द्वारा निकाला गया था। राजा इतना वहाँ का निरंकुश था। और 8 मार्च को महिला भी, ठीक है, वहाँ पे आंदोलन करने चली गई, सभी मजदूर महिला। इसीलिए 8 मार्च के दिन क्या मनाया जाता है, महिला दिवस मनाया जाता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, चेका क्या है? तो चेका एक प्रकार का पुलिस दास्ता है, पुलिस दास्ता याद रखिएगा चेका, ठीक है, वो मिट्टी वाला चेका मत समझिएगा। यहाँ देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो वही बात है, 8 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे ब्रेस्ट लियोवस की संधि किन देशों के बीच हुई? तो यहाँ हो जाएगा रूस और जर्मनी के बीच हुआ था, लेनिन इसमें बीच में मेन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, नई आर्थिक नीति कब लागू हुआ? तो यह then and there मारी आंसर 1921 में यह लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया? तो लेनिन ने तैयार किया था, ठीक है। अब देखिए 1917 यहाँ पे क्वेश्चन दिया है आपको, 1917 की रूसी क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? तो यहाँ प्रथम विश्व युद्ध था, ठीक है। प्रथम विश्व युद्ध में आकर के जब लड़ाई कर रहा था सेना, उस समय रूस की जितनी भी सेना थी, ठीक है, उनके पास हथियार भी नहीं थे लड़ने के लिए। वो आकर के सभी जब लोगों को बताया गया तो लोगों को गुस्सा आ गया। एक तो राजा हम लोगों पर अत्याचार करता है और अपने सेना के साथ भी अत्याचार करता है। तो प्रथम विश्व युद्ध के कारण ही क्या हो गया, 1917 की रूसी क्रांति तत्कालीन कारण बन गया लड़ाई का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो लास्ट में बचा था लेनिन, इसीलिए लेनिन ने किया, ठीक है। अब देखिए छप्पन नंबर, चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ शुरू हुआ? ये किसानों द्वारा चलाया गया आंदोलन था जो ब्रिटेन में शुरू किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वार एंड पीस की रचना को किसने किया था, रचनाकार कौन है? तो टाल्स्टॉय है।
ये देखिए अगला क्वेश्चन अंठावन नंबर, लेनिन की मृत्यु कब हुई? था अठारह सौ नहीं, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में हुई थी, चौबीस में लेनिन नहीं रहा, ठीक है। लाल सेना का गठन किसने किया? ठीक है, दो ठो क्वेश्चन आता है, एक लाल कुर्ती नामक सेना तो गैरीबाल्डी किया था, खाली लाल सेना बोलेगा, ठीक है, खाली क्या बोलेगा, लाल सेना बोलेगा, तो वो जो है ट्रॉट्स्की द्वारा किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? तो सोवियत संघ का विघटन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। ये टूटा सोवियत संघ तो कितने, पंद्रह देशों में टूटा था, ठीक है। आजकल आप देख सकते हैं लड़ाई जो भी चल रहा था यूक्रेन से, तो यूक्रेन सोवियत संघ का ही हिस्सा था। अब देखिए रूस में जूलियन कैलेंडर का अनुसरण कब हुआ? ये आपको क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, कई बार पूछा गया है। तो आपका आंसर हो जाएगा एक फरवरी उन्नीस सौ अट्ठारह को जूलियन कैलेंडर का अनुसरण किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है कि ग्रेगोरियन कैलेंडर जो आपको दिया जाता है, ग्रेगोरियन कैलेंडर और जूलियन कैलेंडर से कितना दिन आगे चलता है, इन दोनों के बीच कितना दिन का अंतराल होता है? तो याद देखिए तेरह दिन का। आपको याद है ना, खूनी रविवार नौ जनवरी को हुआ था, ठीक है। अब पुराना कैलेंडर के हिसाब से देखा जाए तो बाईस जनवरी को हुआ था, तो इसमें कितना दिन का अंतर है, तेरह दिन का फासला होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब और किसके द्वारा घोषित किया गया? तो वही आठ मार्च को घोषित किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ पचहत्तर में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा घोषित किया गया था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा।
अगर आपकी गलतियों को है आपको एहसास तो टाइम मत कीजिए पास, लेकिन उससे पहले आपका कितना इसमें सही हुआ कितना गलत हुआ उसको कमेंट करके बताइए। अगर आपका गलत हुआ इसका मतलब आप बोर्ड के एग्जाम के लिए तैयार नहीं है, तो भी टेंशन लेने वाले दो मंथ साठ दिन सत्तर दिन बहुत होता है एग्जाम की तैयारी के लिए। अगर एक दिन में कुछ नहीं बदलता है, दिमाग में रख लीजिए, एक दिन में आप कुछ नहीं, लेकिन अभी भी समय है, अभी भी बाबू वक्त है। डेली एक एक लाइन बाय लाइन आप वीडियो देख लीजिए। अगर हिस्ट्री में डाउट है तो हिस्ट्री का प्लेलिस्ट खोलिए, पूरा वीडियो पहले कहानी देखिए, फिर आकर के ऑब्जेक्टिव मारिए, तब देखिएगा बहुत मजा आएगा। अरे मैंने तो सब बना दिया, और किसी भी टॉपिक का और सब्जेक्ट का डाउट नहीं रहेगा। अगर अभी से तैयार करेंगे तो 85% तक आ सकता है। अगर अपने माँ बाप के विश्वास को नहीं तोड़ना है तो प्लीज अच्छा से पढ़ाई कीजिए बाबू, क्योंकि उनको आप पर बहुत भरोसा है, उनके भरोसा को मत तोड़िए। तो फिर अगर शानदार लगा हो तो शेयर करते रहिए। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।